Rangbaaz season 3 Zee5 पर स्ट्रीम की गई यह बायोग्राफिकल क्राइम ड्रामा सीरीज है, क्रिएटेड बाय नवदीप सिंह। rangbaaz का यह तीसरा सीजन है और इसके पिछले दोनों सीजन अलग अलग स्टोरी लाइन पर फोकस्ड थे और इसका सीजन वन मुझे सबसे ज्यादा पसंद आया था, जो बेस्ड था श्री प्रकाश शुक्ला पर। और इस थर्ड सीजन rangbaaz darr ki rajneeti को देखने से पहले आपको इसका पिछला कोई भी सीजन देखने की जरूरत नहीं है। और सीजन थ्री की कहानी मोहम्मद शहाबुद्दीन के जीवन पर बेस्ड है। शहाबुद्दीन को सीवान जिले में एक सजायाफ्ता गैंगस्टर, एक बाहुबली और राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव के करीबी सहयोगियों के रूप में वर्णित किया गया है। मैं सीरीज की कहानी के बारे में इससे ज्यादा बात नहीं करूंगा, आगे जानने के लिए आपको स्वयं ही इसे देखना होगा, जो कंसिस्ट करता है छह एपिसोड्स को और सभी की लेंथ 35 मिनट से 40 मिनट के बीच है। यहाँ लीड रोल में विनीत कुमार सिंह नजर आते हैं, जो इस शो से पहले बार्ड ऑफ ब्लड और बेताल में भी नजर आ चुके हैं और इसके अलावा वो गैंग्स ऑफ वासेपुर फिल्म में नवाजुद्दीन के भाई का रोल कर चुके हैं। वो काफी अच्छे और टैलेंटेड एक्टर हैं और यहाँ भी उनका काम मुझे काफी पसंद आया। और साथ ही साथ शो में हमें कुछ अन्य जाने पहचाने चेहरे जैसे राजेश तेलांग भी नजर आते हैं और अन्य सभी ने भी अपना अपना काम बहुत अच्छे से किया है, जो मुझे काफी हद तक इम्प्रेस करने में भी कामयाब रहे हैं। यहाँ हमें एक्टर्स के काफी अच्छे फेस एक्सप्रेशन देखने को मिलते हैं और कैरेक्टर्स को भी यहाँ काफी अच्छे से एस्टेब्लिश किया गया है, जिनके साथ हम आसानी से इन्वेस्ट भी हो जाते हैं। शो का स्क्रीन प्ले डिसेंट है, जो मुझे बहुत अच्छा तो नहीं लगा। और मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैं बिहार से नहीं हूं और ना ही बिहार की राजनीति में मेरी पकड़ ज्यादा अच्छी है। इस शो को खत्म करने के बाद गूगल पर सर्च करने से मुझे पता चला कि यह शो किसी मोहम्मद शहाबुद्दीन के जीवन पर बेस्ड है और यह शो हमें अपनी पूरी लेंथ में कहीं भी पूरी तरह से हुक नहीं कर पाता। हालांकि यह कुछ हद तक इंटरेस्टिंग और ग्रिपिंग तो है, लेकिन यह बिल्कुल भी एक्साइटिंग नहीं है। शो बार बार पास्ट और प्रेजेंट में आता जाता रहता है और इसकी यह चीज मुझे ज्यादा पसंद नहीं आई और यहाँ कोई ज्यादा बड़ा ट्विस्ट और टर्न भी नहीं था और जो कुछ थे उसमें से काफी कुछ मेरे लिए प्रेडिक्टेबल भी रहे। यहाँ काफी सारी चीजों को हम पहले ही गेस कर लेते हैं। यहाँ इस शो में मुझे ज्यादा कुछ अच्छा कहने के लायक नहीं लगा, क्योंकि यहाँ मुझे कुछ भी ग्रेट लगने जैसा देखने को नहीं मिला। शायद यह शो उन लोगों को पसंद आ सकता है जो लोग बिहार से हैं या फिर बिहार की राजनीति के बारे में जानने की रुचि रखते हैं, लेकिन मुझे बिहार की राजनीति में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है और इसीलिए मैंने महारानी जैसे शो को भी स्किप कर दिया था। और स्टार्ट से ही यह शो मुझे काफी स्लो फील हुआ। शो बिल्डअप होने में थोड़ा वक्त लेता है और मैं इसमें आसानी से इन्वेस्ट भी हो गया था, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं होता जो हमें ये शो आगे देखने के लिए मजबूर कर सके। लेकिन फिर भी मैंने एक अच्छा खासा वक्त लेकर इसे पूरा किया। मैं इस शो को जल्द से जल्द खत्म करना चाहता था और इसके बावजूद भी मैं इसे बिंज वॉच नहीं कर पाया। और उसकी एक वजह यह भी है कि इस शो का प्रेजेंटेशन मुझे ज्यादा अच्छा नहीं लगा। शायद उन्होंने कुछ नया करने की कोशिश की होगी, लेकिन मेरी नजर में तो वो फेल ही हुए हैं। इसके खराब प्रेजेंटेशन की वजह से शो में कोई भी एक्साइटमेंट या थ्रिल नहीं रहता। शो की राइटिंग काफी सुस्त और कमजोर है। इस शो में एक भी ऐसा सीन नहीं था जो हमें पूरी तरह से हुक कर पाने में कामयाब हो सके।
मैंने इसे कई बार बीच में छोड़कर गूगल पर सफरिंग की और कई बार मैंने अपना ट्विटर अकाउंट भी चेक किया। प्लॉट मुझे ज्यादा पसंद नहीं आया, हालांकि ठीक ठाक कहा जा सकता है, लेकिन ये हमें कुछ भी नया ऑफर नहीं कर पाता। स्क्रिप्ट राइटिंग ठीक है, लेकिन और ज्यादा ध्यान दिया जा सकता था। शो का कॉन्सेप्ट तो अच्छा था, लेकिन एग्जीक्यूशन मुझे ज्यादा पसंद नहीं आया। इसके डायलॉग ठीक है, लेकिन कुछ भी बहुत अच्छा या नयापन नहीं है। शो का बैकग्राउंड स्कोर ठीक है, जो मुझे कुछ हद तक पसंद भी आया और साउंड डिजाइनिंग पर भी अच्छा काम किया गया है। सिनेमेटोग्राफी अच्छी है, विजुअली ये शो काफी अच्छा लगता है। इसकी फोटोग्राफी, कलर्स, सेट्स, लोकेशन और लाइटिंग पर अच्छा काम किया गया है। एडिटर का काम भी ठीक है। शो ज्यादा लेंदी फील नहीं होता और यहाँ मुझे ज्यादा कुछ अनयूजुअल भी फील नहीं हुआ और शो की कम लेंथ इसका एक पॉजिटिव पॉइंट है, लेकिन pacing wise show slow feel होता है और इसने मुझे कुछ कुछ जगह बोर भी किया। इस शो में मुझे वो वाला मैजिक देखने को नहीं मिला जो एक अच्छे शो में होता है और इसका डायरेक्शन एवरेज है। डायरेक्टर ने यहाँ कुछ भी नया करने की कोशिश नहीं की और वो इस शो को भी बहुत अच्छे से संभाल कर नहीं रख पाते और न ही वो हमें अच्छे से अपने साथ कनेक्ट कर पाने में कामयाब हुए हैं। ओवरऑल मेरी नजर में यह एक एवरेज शो है जिसमें मुझे ज्यादा कुछ पसंद नहीं आया और यहाँ काफी कुछ कमियां भी हैं, इसलिए मैं तो किसी को भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इस शो पर अपना टाइम वेस्ट करें और अगर इसे देखना चाहें तो इसे ज्यादा उम्मीदें न रखें। rangbaaz के सीजन थ्री के लिए मेरी तरफ से थ्री स्टार्स। शो में हमें कुछ गालियां सुनने को मिलती हैं, इसके अलावा यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर न देख पाएं। अगर आपने ये शो देखा है तो कमेंट करके बताएं कि ये आपको कैसा लगा और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी भी सलाह या सुझाव के लिए कमेंट करना ना भूलें। You can also follow me on Twitter, link in the description. मैं हूं niteshanand और जल्द मिलूंगा आपसे किसी और वीडियो में। Thank you.